Radhe Radhe friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. देखिए आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही सुंदर सी ड्रेस बनाएंगे। ये ड्रेस हमने प्योर कॉटन के कपड़े से बनाई है और ये जो पगड़ी हमने बनाई है वो भी हमने कॉटन के कपड़े से बनाई है। आप देख सकते हो ये ड्रेस कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है ना। अगर आप बिगनर हैं और पहली बार लड्डू गोपाल जी के लिए ड्रेस बना रहे हैं तो भी आप ये ड्रेस बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। देखिए ये जो ड्रेस हमने बनाई है वो हमने लड्डू गोपाल जी के लिए डेली यूज़ के लिए बनाई है। आप देख सकते हो लड्डू गोपाल जी इसको पहनकर कितने सुंदर लग रहे हैं। इस ड्रेस को बनाना बहुत आसान है, मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से ये ड्रेस बनाना बताया है। इसके साथ ही साथ मैंने हर नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए मेज़रमेंट भी बताया है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे कि आपको ये ड्रेस बनाने में बहुत आसानी होगी। अगर आप ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Aadi cultural world two six eight. साथ ही साथ मुझे फॉलो भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही सुंदर सी ड्रेस और ये मुकुट बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। हमने देखिए स्काई ब्लू कलर के अस्तर के फैब्रिक में से एक पीस कट कर लिया है। हमने अस्तर का फैब्रिक यूज़ किया है क्योंकि ये बहुत ही पतला होता है और प्योर कॉटन होता है और लड्डू गोपाल जी को ये गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा आराम भी करता है। हम ये जो ड्रेस बना रहे हैं वो हम डेली यूज़ के लिए बना रहे हैं, तो रोज़ के लिए लड्डू गोपाल जी को कॉटन का कपड़ा पहनाना इन गर्मियों में बहुत ही अच्छा होता है, तो इसीलिए हमने ये अस्तर यूज़ किया है। अगर आप अस्तर नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो आप कोई भी कॉटन का कपड़ा यूज़ कर सकते हैं। हम ये जो ड्रेस बना रहे हैं वो हम चार नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए बना रहे हैं। तो इसकी यहाँ से यहाँ तक की हमने जो टोटल लंबाई रखी है वो हमने ट्वेंटी टू इंचेस यानी कि बाईस इंच रखी है और इसकी हमने ये जो चौड़ाई रखी है वो हमने सेवन इंचेस यानी कि सात इंच रखी है। हमने चौड़ाई थोड़ी ज़्यादा रखी है क्योंकि इसको हमें बीच से इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। तो जब हम इसको फोल्ड करेंगे तो जो इसकी चौड़ाई होगी वो थ्री एंड हाफ इंचेस यानी कि साढ़े तीन इंच हो जाएगी। अगर आप इसे बड़े नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो आपको लंबाई में दो दो इंच ऐड करते जाना है और चौड़ाई में आपको एक एक इंच ऐड करते जाना है। और अगर आप इसे छोटे नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो आपको लंबाई में से दो दो इंच घटाते जाना है और चौड़ाई में से आपको एक एक इंच घटाते जाना है। अब कपड़े को हमें ऐसे बराबर करते हुए बिल्कुल बीचों बीच से फोल्ड कर लेना है और प्रेस लगा लेना है। प्रेस लगाने के बाद अब देखिए यहाँ ऊपर की तरफ से ये ओपन वाली साइड है और नीचे की तरफ से फोल्डेड वाली साइड है। अब हमने ये वाइट कलर की लेस ले ली है। आप देख सकते हैं ये कितनी सुंदर लेस है ना। इसको हमें ये जो फोल्डेड वाली साइड है इधर की तरफ से इस तरीके से रखना है नीचे से और इस पर लगा लेना है। नीचे से हमने देखिए वाइट कलर की लेस भी लगा ली है। अब हमें इस पर जिगजैग का निशान बनाना है। देखिए यहाँ कॉर्नर से हम शुरू करेंगे और ऐसे निशान बनाते हुए इसको यहाँ तक ले आएंगे, फिर यहाँ से ऐसे बनाएंगे। देखिए फिर से हम यहाँ से नीचे की तरफ से निशान ले आएंगे और फिर इसको यहाँ ले जाएंगे। ऐसे ही हमें इस पर जिगजैग का निशान बना लेना है। हमने देखिए जिगजैग का निशान बना लिया है। अगर आपको डायरेक्ट इस तरीके से निशान बनाने में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप स्केल से भी इसको बना सकते हैं। स्केल से इसको बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसानी होगी। अब हमने देखिए ये वाइट कलर की लेस ले ली है। ये मार्केट में इजीली मिल जाती है और बहुत सस्ती भी आती है। इसको देखिए ये जो गोल वाला ऐसे डिज़ाइन वाला हिस्सा है इसको हमें इधर की तरफ से रखना है और फिर यहाँ से ऐसे इसको एक के ऊपर एक रखते हुए फोल्ड कर देना है। फिर इसको हम यहाँ से यहाँ तक लगाएंगे। फिर से हम इसको देखिए एक के ऊपर एक रखते हुए ऐसे मोड़ना है और यहाँ से यहाँ तक लगा लेना है। इस तरीके से हमें इसको सारे निशान पर लगा लेना है लास्ट तक। अब ये जो दोनों कॉर्नर वाले साइड हैं, इधर दोनों साइड को हमें डबल फोल्ड करके सिलाई लगानी है। तो देखिए इसको एक बार हम ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर एक बार और फोल्ड करेंगे। ऐसे डबल फोल्ड करते हुए हम दोनों तरफ से सिलाई लगा लेंगे। हमने देखिए डबल फोल्ड करके सिलाई भी लगा लिया है। अब हमें इसको इस तरीके से रखना है और बिल्कुल पास पास में एक के ऊपर एक करते हुए देखिए इस तरीके से प्लेट्स डाल लेने हैं और ऐसे पतले पतले से प्लेट्स डालते हुए हमें यहाँ ऊपर की तरफ से सिलाई लगा लेनी है। हमने देखिए प्लेट्स डाल लिया है। प्लेट्स डालने के बाद लड्डू गोपाल जी के कमर की जो हमने टोटल यहाँ से यहाँ तक की चौड़ाई रखी है वो हमने पाँच इंच यानी कि फाइव इंचेस रखी है। ये जो मेज़रमेंट है ये चार नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए है। तो अगर आप इसे बड़े नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो आपको कमर में भी आधा आधा इंच ऐड करते जाना है। और अगर आप इसे छोटे नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो आपको कमर में से भी आधा आधा इंच घटाते जाना है। या फिर अगर आपको मेज़रमेंट के हिसाब से कमर बनाने में प्रॉब्लम होती है तो आप चाहें तो अपने लड्डू गोपाल जी की कमर का मेज़रमेंट कर सकते हैं। जो भी साइज़ आएगा उसी के हिसाब से आप ये कमर रख सकते हैं। अब हमने देखिए स्काई ब्लू कलर के कपड़े में से एक पीस कट कर लिया है। इसकी टोटल यहाँ से यहाँ तक की लंबाई हमने 14 इंचेस यानी कि 14 इंच रखी है और इसकी जो हमने ये चौड़ाई रखी है वो हमने डेढ़ इंच यानी कि वन एंड हाफ इंचेस रखी है। इधर की तरफ से देखिए हमें एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ देना है और ये जो हमने प्लेट्स डाला है यहाँ से लेकर के यहाँ कॉर्नर तक हमें इसको जॉइंट कर लेना है सिलाई लगाकर। हमने देखिए इसको बीच में से जॉइंट कर लिया है। अब हमें इसको पलटकर पीछे की तरफ से रखना है और पट्टी को ऊपर कर लेना है। ये जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ा था इसको देखिए हमें नीचे की तरफ से एक बार ही फोल्ड करना है और एक बार ऊपर की तरफ से फोल्ड कर लेना है। फिर बीच में से फोल्ड करते हुए देखिए ये जो हमने प्लेट्स डाली थी इसके ऊपर हमें रखना है इस तरीके से और यहाँ से सिलाई लगाते हुए इसको यहाँ से यहाँ तक जॉइंट कर लेना है। बेल्ट भी हमने देखिए लगा लिया है। अब हमने फिर से ये वाइट कलर की लेस ले ली है जो कि हमने नीचे लगाई थी। इसको हमें कमर पर यहाँ से रखते हुए यहाँ से यहाँ तक लगा लेना है।
हमने कमर पर देखिए लेस भी लगा ली है। अब हम लड्डू गोपाल जी के लिए चोली बनाएंगे। चोली बनाने के लिए हमने देखिए स्काई ब्लू कलर के कपड़े में से एक पीस कट कर लिया है। इसकी यहाँ से यहाँ तक की जो हमने लंबाई रखी है वो हमने एट इंचेस यानी कि आठ इंच रखी है और इसकी जो हमने ये चौड़ाई रखी है वो हमने ढाई इंच यानी कि टू एंड हाफ इंचेस रखी है। हमने चौड़ाई थोड़ी ज़्यादा कट की है क्योंकि हम दोनों तरफ से इसको डबल फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे तो सिलाई लगाने के बाद इसकी जो चौड़ाई है वो वन इंच हो जाएगी। ये जो मेज़रमेंट है ये चार नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए है। तो अगर आप इसे बड़े नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो आपको लंबाई में एक एक इंच ऐड करते जाना है और चौड़ाई में आपको आधा आधा इंच ऐड करते जाना है। और अगर आप इसे छोटे नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो आपको लंबाई में से एक एक इंच घटाते जाना है और चौड़ाई में से आधा आधा इंच घटाते जाना है। अब देखिए हमें इसको दोनों तरफ से डबल फोल्ड करके सिलाई लगानी है। तो इसको एक बार हम ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर एक बार और फोल्ड कर लेंगे। ऐसे डबल फोल्ड करते हुए हम दोनों साइड से सिलाई लगा लेंगे। हमने देखिए दोनों साइड से सिलाई लगा दी। सिलाई लगाने के बाद अब जो इसकी चौड़ाई है वो वन इंच हो गई है। अब हमने फिर से देखिए ये वाइट कलर की लेस लेनी है। इसको हमें यहाँ नीचे से रखना है इस तरीके से और यहाँ से लेकर यहाँ तक लगा लेना है। इसके साथ ही साथ हमें देखिए ये वाली वाइट कलर की लेस लेनी है और इसको हमें यहाँ ऊपर की तरफ से ऐसे लगा लेना है। हमने देखिए दोनों तरफ से लेसेस भी लगा ली हैं। अब हमें इसको पलटकर पीछे की तरफ से रखना है और इधर से बिल्कुल बीचों बीच से ऐसे फोल्ड कर लेना है और इधर की तरफ से भी देखिए बीच में से ही हमें इसको ऐसे फोल्ड कर लेना है। इसका शेप कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब हमें ड्रेस लेनी है और इसको यहाँ देखिए सेंटर में ऐसे बीचों बीच में रखते हुए यहाँ से सिलाई लगाकर जॉइंट कर लेना है। हमने देखिए इसको यहाँ से जॉइंट कर लिया है। अब ड्रेस का लुक कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब हम लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही सिंपल सा मुकुट बनाएंगे। मुकुट के लिए हमने देखिए स्काई ब्लू कलर के कपड़े में से एक पीस कट कर लिया है। इसकी यहाँ से यहाँ तक की लंबाई हमने सेवन इंचेस रखी है और इसकी जो हमने ये चौड़ाई रखी है वो हमने फोर इंचेस यानी कि चार इंच रखी है। अब देखिए हमें इसको इस तरीके से बीच से फोल्ड कर लेना है और यहाँ ऊपर की तरफ से एक बार सिलाई लगा लेनी है। यहाँ ऊपर की तरफ से सिलाई लगाने के बाद अब देखिए हमें इसको ये जो जगह है ना यहाँ से पलट कर सीधा कर लेना है। ये बहुत ही आसानी से देखिए पलट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब हम एक बार इसके ऊपर प्रेस लगा लेंगे। प्रेस लगाने के बाद अब इन दोनों कॉर्नर्स को हमें ऐसे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेनी है दोनों तरफ से। दोनों साइड से हमने देखिए फोल्ड करके सिलाई भी लगा ली। अब हमने फिर से ये वाली लेस ले ली है। इसको देखिए हमें अंदर की तरफ से इस तरीके से यहाँ से रखना है और यहाँ से लेकर यहाँ तक लगा लेना है। हमने फिर से ये वाइट वाली लेस ले ली है। इसको हमें यहाँ से यहाँ तक लगा लेना है।
हमने देखिए ये वाली भी लेस लगा ली। अब जो हमने ये वाली लेस लगाई है, इधर की तरफ से हमें इसको ऐसे फोल्ड करना है और इसके ऊपर रखना है। देखिए इस तरीके से ये वाला जो हिस्सा है ये लड्डू गोपाल जी के सिर पे रखेंगे हम। तो अगर आप चाहें तो अपने लड्डू गोपाल जी के सिर का मेज़रमेंट कर सकते हैं, जो भी साइज़ आता है उसके हिसाब से आप इसको देखिए ऐसे छोटा भी कर सकते हैं या फिर आप इसको ऐसे बड़ा भी कर सकते हैं। तो आप इसको लड्डू गोपाल जी के सिर पर पहनाकर मेज़रमेंट कर लें, फिर जो भी साइज़ आता है उसके हिसाब से आप इसको यहाँ पर सेट कर लें और सिलाई लगाकर इससे जॉइंट कर लें। हमने देखिए इसको यहाँ से जॉइंट भी कर लिया है। अब लड्डू गोपाल जी के लिए मुकुट बनकर बिल्कुल तैयार है। देखिए हमने इसको बहुत ही सिंपल रखा है क्योंकि हमने ये डेली यूज़ के लिए बनाया है। अगर आप इसको हैवी लुक देना चाहते हैं तो यहाँ पर फ्लावर्स भी लगा सकते हैं, जिससे कि इसका लुक और हैवी हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही सुंदर सी ड्रेस और मुकुट बनकर बिल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस और मुकुट अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.